हरे कृष्णा दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में एक बहुत बड़ी जानकारी के साथ। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आई है छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती के संबंध में। बहुत बड़ी भर, जो भर्ती हो रही है उस पर विभाग ने एक ऐसा आदेश जारी किया है जो आप लोगों को जानना अत्यंत महत्वपूर्ण है और आने वाले समय पर इसके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण जो अभ्यर्थी है उनके लिए सुनना बहुत ही आवश्यक हो गया है, क्योंकि खबर ऐसी है। सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा कि बारह हजार चार सौ नवासी शिक्षक भर्ती पर रिजल्ट आया। रिजल्ट जैसा कि आप सभी जानते हैं, रिजल्ट आने के बाद बवाल हुआ। बवाल ये हुआ था कि VYAPAM ने जब परीक्षा में उपस्थिति वाला जब दर्ज किया था तो उसमें लगभग बोल सकते हैं निन्यानवे लोगों का कम बताया था और उसके बाद उन्होंने एक खंडन पत्र जारी किया था जिसमें बताया था कि क्या-क्या कारण हुए थे और उस वजह से वो जो निन्यानवे का रेशियो चेंज हो रहा था कारण वो था। इसके बाद चीजें थम सी गई और उसके बाद फिर जो विभाग है लोक शिक्षण संचालनालय ने एक आदेश जारी किया। ये आदेश को बताने से पहले बहुत ही महत्वपूर्ण जो है जूनियर इंजीनियर भर्ती के संबंध में खबर मिल रही है। इसके अलावा सहकारिता विभाग, उद्योग विभाग, बहुत सारे विभागों पर जो है अपडेट मिला हुआ है। आपको बताना चाहूंगा बहुत सारी भर्तियां कतार में है, बहुत सारी। अगर हम बिजली विभाग से लेके पुलिस विभाग से लेके सारे विभागों की चर्चा करें तो बहुत सारे विभागों में बहुत सारी हलचलें दिख रही है। आज भी आपको VYAPAM की वेबसाइट पे हलचल देखने को मिल सकती है रात तक। फिलहाल अगर मैं बात करना चाहूं, जो महिला पर्यवेक्षक भर्ती निकली है उस पर बहुत सारे जो महिलाएं हैं वो एक प्रकार से कंफ्यूजन है। जो नए हैं, जो पुराने हैं, उनको अभी भी ये जो चालीस नंबर का खेल है उनको वहां पे लगाना है, जोर देना है। क्योंकि देखिएगा महिला पर्यवेक्षक में आप देख रहे हैं कि जो क्वेश्चन है जिसमें खुली भर्ती की बात करें तो लगभग अस्सी नंबर के जो है रीजनिंग और जीके आएगा और बीस नंबर का हिंदी छत्तीसगढ़ी आएगा और जो बोल सकते हैं पंद्रह नंबर का आपका अंग्रेजी आ रहा है। इसके अलावा गणित भी है। इस प्रकार से अगर हम देखें तो सबसे ज्यादा वेटेज जीके का है और बोल सकते हैं गणित का भी है और आपके महिला डिपार्टमेंट का भी है। तो महिला एवं बाल विकास विभाग से जो भी जानकारी है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगी, जहां पे उसका प्रशासकीय प्रतिवेदन आप लोग आप लोग अच्छे से पढ़िएगा, जहां पे योजनाओं से संबंधित चीजें दी गई है, लेटेस्ट जानकारी है, वहां से जो है चीजें बनती है। और जो अधिक जानकारी है आपको कहीं ना कहीं हमारे टेलीग्राम से जुड़ के रहना चाहिए, जिससे कि महिला एवं बाल विकास से संबंधित सारी चीजें आपको धीरे-धीरे देखने को मिलेगी। इसी के साथ अगर मैं बताऊं, हमारा एक अभ्यास प्रश्न पत्र मॉडल टेस्ट सीरीज भी लिया जा रहा है, ताकि आपको ये समझ आए कि पढ़ना कैसे है, कितना पढ़ना है, क्या छोड़ना है, क्योंकि समय आपके पास इतना कम है कि आप सारी चीजें नहीं पढ़ सकते। आपको अभी वर्तमान में स्मार्ट स्टडी करनी पड़ेगी, क्योंकि आप वो
इस टेस्ट की पूरी जानकारी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है उस नंबर पे आप मैसेज करके उसका जो पूरा डिटेल है टेस्ट का वो ले सकते हैं और अपना अभ्यास देख सकते हैं कि आपसे कितने क्वेश्चन बन रहे हैं। फिलहाल बहुत ही महत्वपूर्ण बातचीत करते हैं बारह हज़ार चार सौ नवासी शिक्षक भर्ती के संबंध में जो आदेश निकाला है विभाग ने, जैसा कि आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा। यहाँ पे देखिए विभाग ने जो आदेश निकाला है उसमें कहा गया है कि स्कूल शिक्षा विभाग में सहायक शिक्षक, शिक्षक एवं व्याख्याता की सीधी भर्ती 2023 के पदों हेतु VYAPAM द्वारा 2 जुलाई 2023 को लिखित परीक्षा के परिणाम घोषित किए जा चुके हैं। व्याख्याता के पदों हेतु ऑनलाइन काउंसलिंग की प्रक्रिया शीघ्र ही प्रारंभ होने जा रही है। इस प्रक्रिया के अंतर्गत समस्त अभ्यर्थियों को अपने आधार नंबर जो है को VYAPAM द्वारा जारी एनरोलमेंट से लिंक किया जाना अनिवार्य है। आधार नंबर को लिंक किए बिना काउंसलिंग की प्रक्रिया नहीं की जा सकती। अतः समस्त अभ्यर्थियों को अनुरोध है कि वे अपने आधार नंबर को VYAPAM की वेबसाइट से लिंक करें। मतलब साफ है कि आने वाली भर्तियां सहित जो शिक्षक भर्ती है उसमें जो आधार कार्ड है वो चलेगा, बिना आधार कार्ड के आपकी चयन प्रक्रिया, काउंसलिंग प्रक्रिया भी नहीं हो पाएगी। तो आप लोगों को बताना चाहूँगा कि व्याख्याता सहित अन्य भर्तियों के लिए भी बहुत जल्द जो है इसका काउंसलिंग प्रारंभ होगा। कहा जा रहा है कि जो शिक्षा विभाग है वो हाई कोर्ट में एक अर्जेंट हियरिंग का केस दायर करने वाला है, जहां पे शिक्षक भर्ती पर जितने भी केस है उसकी जो सुनवाई है वो जल्द से जल्द हो सके, जिससे कि इसकी जो नियुक्तियाँ हैं वो जल्द से जल्द हो और कहीं ना कहीं आचार संहिता से पहले बारह हज़ार चार सौ नवासी शिक्षक भर्ती पर पूर्ण नियुक्ति दे। इस प्रकार से जो विभाग है वो जो बोल सकते हैं तत्पर है और बहुत ही जल्द आपको इस पर अच्छी अच्छी खबर देखने को मिल सकती है। इसके साथ ही अब अगर हम अगली बात करें तो जूनियर इंजीनियर के संबंध में, तो देखिए जूनियर इंजीनियर के लिए बात यही है कि कहीं ना कहीं बहुत सारी सुगबुगाहट जूनियर इंजीनियरों के लिए है और साथ में सिविल वालों के लिए ही है। बहुत सारी जो सुगबुगाहट है, जो चीज़ें हैं आप लोगों के समक्ष बहुत जल्द आएगी। आप लोग निश्चिंत रहिए और तैयारी को बहुत ज़्यादा स्पीड से करिए। यही सब आपको खबर बताना था। आशा करता हूँ कि आपको ये पूरी जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब जरूर करें तथा ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहे, मस्त रहे और पॉजिटिव रहे।